एरपुर कस्बे के मोला तार तले निवासी एक युवक ने शबासद से उधारी का पैसा मांगने पर घर वालों को पीटने का लगाया आरोप सबासद पुलिस की हिरासत में जानकारी के अनुसार कस्वे के मोला तार तले निवाशी आकिब खांपुत्र सब्बन ने कोतवाली पुलिस को प्रारतना पत्र दे कर या आरोप लगाया है कि सवाशद आलम के द्वारा छे माँ पहले पचास हजार रुपे लिए गए थे उधार के पैसे कल आकिब के द्वारा मांगे गए जिसके बाद आज शवाशद आलम के द्वारा घर में घुसकर आकिब की माँ वा उसकी बहन को लात घूसों से मारा पीटा है उपरोक्त वेक्ती के विरुद कार्रिवाही करने की मांग की इस संबन्द में जब कोतवाली प्रिवारी से बात की गई तो उन्होंने बताया कि हाँ मामला संग्यान में है आरोपी शवाशद को हिरासत में लिया गया है आवश्यक कार्रिवाही की जा रही है कि ये मेरा 50,000 रुपे का करक्दार था कौन आलम सभासत महिला ताड़तले मैंने इस से रुपे मांगे तो ये हर बार लडाई जगडा करता था और कल भी मेरी से बात चीत हुई उसके बाद ही मेरे घर में आके मेरी मा और बहें को लातों पैरों से मारा है इसलिए मैंने इस के उपर अगर इसने माईला के उपर हाथ इसाया है तो इसके उपर सक्ति सक्ति कारवाई की जाए क्या नाम है तुम्हारा मुहम्मद आकिफ नहां रहते हो निवासी ताड़तले है